जननी जन्मभू मिश्चस्त त्वर्गादपी गर्यसी रिशी बालमिकी जी अपने करंथ में लिखें हैं अरे अपने आपको समालो क्या हुआ क्या हुआ बोलो ना क्या हुआ ये लोग शिकायत करने गए थे राजा ने इन सब की आखें निकाल ली अन्हों ने बहुत गलत कापकिया है हम इसकी सजा उन्हें जरूर देंगे क्या हुआ लोगत मैं अर्वाइब झालत कापकिया है हुआ हुआ अर्वाइब लोगत ओषक और देंगे क्या हुआ प्रूर चक्तव रह्क्तव अन्हें जरूर लिखेंगे अन्हें लोगत मैंगे हुआ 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 है हुआ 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 है पहु के पल के लिए अन की ताकत अन के लिए धंती है इस धंती के लिए ताकत की जरूरत जैनिकों का काम है लक्षा करना इस राजमहल के लिए बलिदान देना अरे क्या हुआ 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 है जोश जादा हो गया ऐसा कुछ नहीं है अच्छा तो रात को खाना नहीं खाया क्या नहीं जोब हो जाओ यह क्या शोर मचा रखा है शास्त्र जी और नायक आप हमसे रोज यहीं बुलवाते हैं कि हमें बलिदान देना है इस राजमहल की सुरक्षा के लिए हमारा परिवार रास्ते पे आ गया है हम इस राजी के रक्षक हैं और हमारा कोई ख्याल नहीं रखता ऐसा क्यूं बोल रहे हो तुम लोग तुम राजमहल के लिए काम करते हो ना हाथ में ना पैसा है ना पेट में भोजन पिर शक्ति कहां से आएगी मालिक सारे राजी की रक्षा हम लोग करते हैं और आप सभी लोग आराम से पेट भर के भोजन करते हैं बताई कहां का न्याय है ये शास्त्री जी राजा का राजा विशेक हुआ लेकिन हमें कोई पुरसकार नहीं दिया गया है और नहीं हमारा पगार बढ़ाए गया है और नहीं रुट जाओ, अभी हम लोग क्या कर सकते हैं बताओ, आप लोगी खुछ रेंगी तो कैसे चलेगा? जबान बंद करो अपनी, शेर हमेशा शेर रहेगा और गिदड़ हमेशा गिदड़ रहेगा, आपका भदा करेंगे तो राजा हमारी आंखे निकाल लेंगे, आखिर हम क्या कर सकते हैं मतलब हमें कोई फायदा नहीं हमारा कोई मूली नहीं है क्या हमारी मेहनत व्यारते शास्त्री जी अपने आपको शांत कीजिए और हालात को समझने की कोशिश कीजिए आप सब मेरे सभी साथियों हमारी जिम्मदारी सिफ राज महल नहीं सिर्फ राज नहीं पूरा देश है सैनिक बनकर रहने वाले हम सब लोग आखिर राजा के बराबरी कैसे कर सकते हैं सेना नायक आप सब हमारे हम कदम है आप लोगों को क्या लगता है कि आपको कोई नयाय नहीं दिलाएगा महनत हम लोग करते हैं और हमारा फायदा वो लोग उठाते हैं वो बड़े लोग तो मेरे भाईयों आप लोगों को नयाय दिल्वाने के लिए मैं खुद आगे बढ़के राजा से नयाय मांगूंगा ऐसे नार की ये जीवन से तो बहतर है कोई एक अच्छा काम करके मर जाओं मेरा जीवन धन्य हो जाएगा मेरे सैनिक मेरे लिए भाई समान है और उनकी भलाई के लिए मेरे प्राण भी चले जाए तो भी कोई परवा नहीं लेकिन अब मैं तीछे नहीं हटूंगा सैनिकों को कश्ट देने वालों के साथ चा करना चाहिए नहीं चोड़ना चाहिए मारना है मारना है क्या करना चाहिए नहीं चोड़ना चाहिए प्रणाम महराज जी महराज जी नायक मुद्दना सैनिकों के साथ मिलके राज महल के खिलाफ शर्यंत रच रहा है महराज जी खबर बिल्कुल सच है जी महराज राजाओं के राजा राजा मातंड कस्तूरी का तिलत लगाने वाले राजा शेव के जेशे ब्रजिने वाले राजा इस राज के पालन हार सभी अर्ट्रशक्रों के वहां क्या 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 विद्री गर्यक वर्शाली बहुरी अधिशक्तिशाली विश्व विजयी दिविजयी मंत्री जी मुझे खबर मिली है कि नायक मुद्धन्ना जिस राज महल के विरुद्ध शड्यंत रच रहे है पहले वो बात सामने रखिए जैसी आग्या महराज नायक मुद्धन्ना जी इस राज महल के विरुद्ध आपने सैनिकों को भड़काया है ये समाचार हमें गुपचरू से मिला है बताईए क्या ये सत्य है शमा कीजिए एक नायक होने के नाते सैनिकों का भला बुरा पूछना क्या इस राज्य में गलत माना जाता है महराज सैनिकों का भला बुरा सोचने के लिए हमारे महराज है ना मुद्धन्ना जी महराज के सामने अगर कोई शिकायत करता है तो वो उसकी आखे निकाल लेते हैं उसे बेरहमी से माच डालते हैं तो वो लोग कहा जाएंगे ये क्या बत्तिमिजी है महराज को सजा देने का अधिकार है सिर्फ सजा देना ही राजा का अधिकार नहीं होता है महराज दिल में दया भी होनी चाहिए नहीं तो राजा कहलाने का अधिकार नहीं है ए शैतान जानते हो तुम किसके सामने खड़े हो कर बाते कर रहे हो मैं शैतान हूँ क्या शाथ हो जाईए मुदन्ना जी इस मडकरी की धर्ती पर कई पीडियों से बहुत सारे युद्ध हुए है खाजानों की चोरी भी हुई है यहाँ पर लोग सही समय पर लगान भी नहीं भर रहे है इसमें आपके क्या सैनिकों का कोई हाथ नहीं नहीं, बिलकुल नहीं प्रजा को, किसानों को, व्यपारियों को कहा जाता है उनके साथ भेद भाव नहीं करना चाहिए लेकिन आपने अन्याय की सारी सिमाय पार कर दी है आज के युग का सत्य यही है दंडम, दश्गुनाम, भवेत और हम वही कर रहे हैं महाराज है, चुप हो जाओ मंतरी जी, इसने अपनी सीमा पार कर दी है इसे मेरी सभा में, इस राज महल के विरुद्ध सडियंत रचने के अरोप में इसे यहां से निकाल देने का आधेश देता हूँ यह मेरी आज्या है जो आज्या महराज अपने सेनिकों की न्याए की बाते करके उनकी परिस्थितियों को आपके सामने रखकर मेरे मन का बोज उतर गया है इतने वर्षों तक इस राज महल की सेवा करने का उसर आपने मुझे दिया इसलिए आपका अभारी हो अब मुझे आज्या दिजिये महराज अब मुझे आपका अभारी हो चाहन रखे घड़रोगों वालूमों से अल्ट कर दो एफ गए धिया जोना रिजा गूल। वालूमों से गवैसे । वालूमों से भी ठालूमों नहीं दो प्तिक विल्मों औराथा तो पापी, तो पापी, अरे पापी, ये तुमने क्या अनर्थ कर दिया, सैनिको, देर मत करो, बंदी बनाओ इस राज़ द्रोही को, एए, मुझे क्यों पकड़ रहे हो, छोड़ो मुझे, एए, छोड़ो, यही है, सैनिको की शक्ति, द्रोही, तुम मुझे बंदी बना रहे हो, तुम एक शैतान हो, पापी हो, नीच से भी नीच हो, एए, छोड़ो मुझे, हमारे मुझे बंदना नायक जी को, इस राज जिका राजा बनना चाहिए, सही कहा तुमने, उनमें कितनी हिम्मत है, सैनिकों की आखे निकाली तो उसने राजा कोई जान से मार दिया, ऐसे लोगों की वज़े से ही, हम सभी सैनिक जीवित हैं, वो पुन्याग्मा है, वो हमेशा खुश रहें, भाई, आप तो शेर के समान हैं, सब के सामने, राजा कासर धर से अलग कर दिया, भाई, सारे सैनिक मिलकर आपको बंदी ना बना ले, ये सोचकर मैं तो डर गया था, मेरे भाईयों की उपर हाथ उठाने वाले को मैं कैसे छोड़ देता, भले ही मेरे प्रांड चले जाते लेकिन मैं अपने भाईयों को बचा लेता, भरी सभा में, राजा ओवन्ना नायक की हत्या करके, सैनिकों को न्याय दिलवाने के लिए, खड़ा होने वाला नायक मुदन्ना ने सारे सैनिकों का गौरब और सम्मान प्राप किया, और उस रिक्त सिंगासन पर, राजा का उत्रा धिकारी छोटे राजकुमार का राज्य भिशेक हुआ, और उस राज महल में राज्य की रक्षा करने के लिए, नायक मुदन्ना ने उस राज्य का प्रमुख स्थान प्राप कर लिया, मां बिटा, मां, बोल, और कितना दूर चलना होगा, बस थोड़ी ही दूर और है, चलते हैं, ठीक है मां, बहन जी, बहन जी, बहन जी, बहन जी, आपके यहां कुछ काम है तो बताईए न, मैं कर लूँगी, अरे, जाओ यहां से, यहां कोई काम नहीं है, चलो जाओ जाओ, आजाते हैं कहां कहां से, बहन जी, कुछ काम है तो बताईए न, बहन जी, बस एक समय का खाना मिल जाए आपका सारा काम अच्छे से करूँगी मैं बेहन जी जान ना पहचान ऐसे कैसे रखलू कुछ राके ले गई तो चलो निकलो यहां से मा जिसके पास जाओ वो सिर्फ जाती और गोतर की ही बात करता है ये सब क्या होता है मा इस दुनिया में अच्छे बुरे लोग तो होते ही है बेटा आईए मा जी यहां आईए भाईया आपके घर में कोई काम है तो बताएए ना यह मर्दों के रहने की जगह है और तों को अंदर आना मना है है लड़के हमारे अखाड़े में तुम क्या कोई छोटा मोटा काम करोगे हाँ जी मैं आपके लिए भी कोई काम ढूंडता हूं ठीक है भाईया तब तक आप हमारे घर में रह सकती हैं नसीब किसी को भी नहीं छोड़ता महादेव को भी कमंडल पकड़कर भिक्षा मांगनी पड़ी थी धन्यवाद धन्यवाद कर भी में रह सकता हूं पको भी नहीं पर देख जर्वेरी करते हैं बत्त बत्त तुम्हारा नाम क्या है कनकम्मा तेरा पती कहां है वो गुजर चुके हैं गुजर चुके या मार दिया क्या पता किसी और के लिए उसे मार दिया हो इस गाओं में आवारा लोग बहुत हैं सभलकर दिखने में सुन्दराव मासूम लगती हो मां मां क्या हो मां तुम रो क्यों रही हो मां पताओ ना क्या बात है अकेले होने पर ये दुनिया गलत नजर से देखते हैं हर कोई कुछ न कुछ सुनाता रहते हैं तुम रो मत मां मैं तुम्हें किसी के घर काम नहीं करने दूंगा मैं खुद काम करूंगा गाओं के जो पहल में रहने वाले बच्चों का ही नहीं बलकि पूरे गाओं के बच्चों की जिम्मेदारी मुझे सौपी है कि बच्चों के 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 बच्चों कर अवार, तर भाहार मकर वाद जुट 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 हुआ कर दो सुट dependency का जो गचार साथ किस भी को है कि अवार लुट जुट है कर दो कर दो कर दो कर दो बहुत बढ़िया लाओ इसे मैं दिखाता हूँ ऐसे करते हैं बटको गुरुजी क्या हुआ ये ना बिना पुछे गदा और सामान चुरा है इसे समझाईए ऐसा नहीं करना है कौनसी जाती काय कौनसा कुल कुछ पता नहीं नौकर बनकर आये नौकर बनकर ही रहे ये गुरुजी नहीं तो हम लोगे शखाड़े में आना बनकर देंगे हैं तुम बस अपने का कम से मतलब रखो ठीक है गुरुजी मोर्गों नाचते देखकर मुर्गी भी नाचने की कोशिश करती है इसकी तरह सिर्फ बातों से कुष्टी मत करो लड़कर कुष्टी करो चलो शुरू करो चलो सुनिए आप लोग चित्र दुर्ग के राजमहल से लगान वसुल करने के लिए ये सैनिक आये हैं आप सब लोगों को जो देना है इने दे दीजिए अगर पैसे नहीं है तो आप लोग अपने अपने पास से अनाज भी दे सकते हैं गुरुजी दिन बदिन हमारी हालत खराब ह होती जा रही है ना बारिश है ना काम है खाने के लिए आना अजी नहीं है तो कहां से दें तुम सबको पहले भी कितनी बार समझाया है कि हमें राज का कर चाहिए चलो वसूल करो सुरी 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 कि वर्मा अंदर आओ मा यह सब लोग कौन है मा मेहनत करने वालों को बड़े लोगों के बारे में जानकर क्या करना है मा राजमहल कहां है राजमहल के बारे में जानकर तुम क्या करोगे हम मजदूर हैं चलो अंदर झालो अंदर जाजमहल के बारे में जानकर क्या करना है क्या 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 करना है कर दो कर दो कर दो दो प्रणाम गुरुजी, सैन्को को देख के आप ऐसे क्यों डर दे गुरुजी? वो क्या है बेटा, महल के नायक का नाम सुनकर थोड़ा डर लगता है, मुद्दन्ना बहुत खतरनाक है, उसी का डर है क्या वो कोई राजा है, जो उससे डरते हैं? नहीं, बड़े बड़े, राजा भी उसका नाम सुनकर डर जाते हैं, राजा तो सिर्फ नाम का है, वो बहुत पाराक्रमी है, अब उनके बारे में मैं क्या बोलू? उनके पाराक्रम के बहुत से किस्से हैं बहुत ही कम उम्र में, जवानी के दहलीज पर कदम रखते समय, अपने राजा के मर जाने के बाद, उनके छोटे भाई, लिंगा नायक का राजिविशेख होता है उसके पश्चात, मुदनना नायक, राजा लिंगा नायक की ग्रूरता पुरुवक हत्या कर देता है तत पश्चात वहां के राजा होते है, रंगपा नायक, ये कहानी उनी के काल की है सिर्फ दो दिन के अंदर आप लोगों को लगान भरना होगा सुनिये बंधुओं, राज महल से संदेशा आया है इस साल सबको ज़्यादा लगान भरना होगा अनाज भी सबको ज़्यादा देना होगा, ऐसा कह रहे हैं वो लोग जो इसमें है मैं वही पढ़ रहा हूँ गुरुजी, इस बर बारिश न होने की वज़़े से खेती नहीं हुई लगान माप करने के लिए पत्र लिखें ना स्वामी जी लगान ना भर पाने के कारण लोग आत्मत्या कर रहे हैं गुरुजी, कुछ कीजिए न ठीक है बंधुओं, मैं अपनी तरब से राजा जी को पत्र लिखकर उनसे विनंती करूँगा प्रणाम गुरुजी चलते हैं आपका ही सहरा है चलो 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 मलिक है लगान क्यों नहीं भरा इस साल खेती में बहुत नुक्सान हुआ है तो लगान की माफी के लिए हमारे गुरुजी राजा को पत्र लिखने ही वाले हैं तेरा गुरु हमारे मालिक का कोई जीजा है या भांजा है जिसके बोलने से मालिक लगान माफ कर देंगे पहले चल कर उस गुरु से लगान वसूल करते हैं मालिक, मालिक, लगान वसूल करने के लिए सेनी का रहे हैं मालिक और गाउं वालों के उपर वो लगाटार अत्याचार कर रहे हैं मालिक, इस तरह भी आ रहे हैं वो गुरुजी, अब हम क्या करें? आने दो, घबराओ मत, उन लोगों को भी प्रसाद गरण करने दो, कुछ दे कर भेजोगे तो ही वो लोग जाएंगे ठीक है गुरुजी आप लोग घबराएं मत, आप लोग प्रसाद गरण कीजिए, बेटा इन्हें भी दो बेटा इन्हें भी दो यहाँ पर शिव जी की पूजा चल रही है, आप लोग भी प्रसाद गरण करके ही जाईएगा हम लोग यहाँ पर तुम्हारा खाना खाने नहीं आए गुरुजी हम कोई गलत कदम ना उठाए, उससे पहले ही सब कुछ लाकर रख दो मालिक, इस वर्ष बारिश और खेती दोनों ने हमारे साथ धोखा किया, खाने तक का अनाज नहीं मिला है, ऐसे में हम लगान कहां से देगा गाने के लिए अनाज नहीं है, फिर भी तुम लोग भूखे तो नहीं मरें ना, सारे घरों में अनाज जो छुपा कर रखे हो, उसे निकाल कर गाड़ी में डालने के लिए कहो, वरना हम लोग खुद ही निकाल लेगे नहीं मालिक हमारे गाह में बहुत गरीब लोग हैं हमारे घर में हम दोनों ही हैं हमारे पास जो है उसे ले करके जाईए हम दोनों आपके पहर पढ़ते हैं वह ऐसी बात है पहले इसके घर से अनाज निकालो नहीं तो जरा रुख जाईए इनका भोजन पूरा हो जाने दीजि कर दिया तुने जरा भी देया नहीं है तुझ में रुख जाओ बेटा फिंसा मत करो हमें रोकने वाला तू कौन है अच्छा तू यहां खाना खाने आया है क्या महादेव रक्षा कीजिए अच्छा होगा तुम यहां से चुपचाप चले जाओ अब कौन हो बेटा नायक मुदन्ना का सेन अधिपती तुम्हारा नायक कोई राजा तो नहीं है जब तुम्हारा नायक ही ठीक नहीं है तो तुम लोग ऐसा करोगे ही न्याय नीती धर्म का पालन करना सीखो मेरे सामने फालतू की बाउसुरी मत बजाओ हमारे हाथों मरने से पहले चुपचापे हाथ से चले जाओ बिनाश काले विप्रीद बुद्धी जरा धिरजदर तुम्हारा ये सारा खेल अब ज्यादा दिनों तक नहीं चलेगा हमें शमा कर दीजिए आपके साथ बुरा हुआ यह स्थान हमारे लिए उचित नहीं है चलो चले ज्राओी तुम्हार तुम्हार प्लाओा ये ज्यादा हमें तुम्हार प्लाओव ठीजिए जर बुम्हार जिए बुम्हार। वो वो लन खुदह सद्देश्वर इस नायक मुदन्या के आत्यचार की वज़ा से इस राज्य के लोगों के साथ बहुत बुरा हो रहा है अब शेव ही कुछ बला करेंगे साधू इसी ने तुमसे कहा था ना कि नायक मुदन्ना कोई राजा नहीं है तो हमें ही उपदेश तुनाएगा क्या बंदी बना लो इसे मालिक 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 इसे देखिये जरा हमारी हालत बहुत खराब है ये बनाने के बात भी उन लोगों ने हमारे साथ ऐसा किया है मालिक आपकी बातों का भी मान नहीं रखा मेरे घर को लूट लिया उन लोगों ने अब हम क्या करें उनकी देख्माल के लिए सैनिक है लेकिन इस गुरू का कौन है क्या उन सैनिकों से अकेले मैं लड़ पाऊंगा क्या उनसे लड़ने की हुम्र है मेरी हमारे पास सैनिकों से भी अब लोग एक हो गए ना तो वह सैनिक मिलकर के भी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे पर उसे लड़ने की ताकत और हिम्मत किसमें है वह आप ही बताईए कि वक्त एकसा नहीं रहता कि अंधेरी के बाद उजाला आता है कि और वह उजाला आने वाला है उसे शिव का आशिर्वात प्राप्त होगा वो धर्ती भी चीर सकता है दर्या से मोती निकाल सकता है दुष्टों का संहार करके कश्ट दूर करेगा जैसे खंबा फार कर श्रीहरी बाहर निकले थे वैसे ही वो बाहर निकलेगा हमारे लिए उस दिव्य पुरुष्ट जंग लिया वो यहां आने वाला है लो लो दो लो दो वाला है प्रुट अज़ गराइब गराइब बाराइब करें, या प्रुट रखिए भराइब जाएब प्रुट ने रहा हया है? झाल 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 मेट झाल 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 माँ पेचा मेरा राजय मेटडी कि एम पेचा मेरा राजय मेरा subtit Wet माजये वह . अरे तुछे संप ह ord Argentina मेडिके? डिको बेगो न कि मुझे जिड़ा आ यहा इचुर्ण हें माँ पॉक जिड़ा ओ इवलने पॉक्षाए अझे इस वैल सब बाह заг pictured गरूर जी जिन जी नियुक्त वाइवार कुरते हैं गुरुजी जिन जिन का समान था उन सब को पूर्ण रूप से लोटा दिया है जो गाउं से लेकर गया था वो सब लोटा कराया हूँ बाकी जिन जिन का बचा है उन्हें आप दे दीजी ठेक है गटा उतार उतारो नीचे उतारो उतारो हां हा आराम से आराम से आराम से जाना चलो पर ज़ंडियाओ गांडियाओ पक्रविद अलिभर में जलोओ टू। हाँ हा वह सय शज्ज्ट वहिंत लेकर जजा न है सोचय जुद कर रातफा चुझ भारी है最व striving इतना वजन लग रहे क्या है इसमें जरा इसे खोलो देखो मैंने लगान और पैसे नहीं दिये तो सैनिक उने धंकी दिखी मेहल में चलकर तुझे दासी बना देंगे मुझे इसमें डाल के ले जा रहे थे और इतने में आप लोग आपका गाउं कॉन सा है मैं छोड़ कि आ जाऊंगा मेरे माँ बाप नहीं है आप मुझे गाउं अगर मेहल ले जाएंगे खृप्या करके खृप्या करके मुझे यहीं रहने दीजिए सुनो बेटी अगर तुभारा कोई नहीं है तो तुम इनके साथ रह सकती हो बेटी हमारे साथ इसमें सोचने वाली क्या बात है आपकी भी उमर हो गई है घर में रहेगी तो हाथ बटाएगी ना आपका गांवालों को अच्छा लगता है तो ठीक है आ जाओ बेटी जाओ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो क्या हुआ सीता बहुत ही परिशान लग रही है क्या हुआ माने कुछ कहा इतनी गहरी सोच में क्यों हूँ मैं तुम से नाराज हूँ आखिर मैंने ऐसा क्या गलत कर दिया मा और मैं एक ही बात तो कहते आ रहे हैं सबसे लड़ना राजमहल के विरुद चाना यह सब क्यों करते हो तुम सारे लोग बेचारे डरे हुए थे इसमें मेरी क्या गलती है यह तुम्हारा ब्रहम है राजमहल के लगान को चीनना अना चावल चीनना यह सब गलत है यह राजजी के नियम के विरुद है वो सब मैं अपने घर नहीं लाता जो जिसका है उन्हें लोटा देता हूँ क्योंक वह लोग जो करें हैं वो गलत है तो तुम जो करें वह भी गलत है रात के वक्त सेनिकों को मुझ चुपा कर लूटते हो अगर लूटना ही है तो अपने चेहरा दिखा दो ना मैं वह सब कर सकता हूं सीता यह तो सिर्फ एक छलक है लेकिन तुम राजमहल और राजा की तरफ अधियरी हो वैसे मुझे तुमसे प्यार भी तो है कि अधियां अधियरे अपने सैनिक और गाडिया गायब हो रही है और साथ में सामान भी जरूर इसमें किसी की चाल छुपी हुई है सही कहा भाईया अब हम क्या खने बताईए यह सब जानकारी प्राप्त करने के लिए राजमहल में कीड़ा उत्सव करवाना होगा सब लोग गाउं गाउं जाकर इसकी सूच न पहुँचा दो जैसी आपकी आग गया सुनो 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 राजमहल में उत्सव होगा सुनो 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 राजमहल में उत्सव होगा सुना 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 तुमने क्रीडा होट सब में जीतने वाले को राजा के साथ भोजन और पुरसकार भी मिलेगा तुम जाओगे जाने और लडने के लिए मैं हमेशा तयार है लेकिन हमें सैनिकों ने पहचान लिया तो इसली तो कहती थी सैनिकों के विरुत लड़ने से अच् करो ऐसा मुम्किन है क्या है मुम्किन तुम हरे खेल में हिस्सा लो और फिर पुरसकार जीतो तुम और तुम्हारे सभी साथ ही राजा की शाबाशी लो और विश्वास भी जीतो अपनी परिशानी को दूर करने के लिए नायक जी के मन को जीतना जरूरी है नायक वो अपने घर का नायक है तो मुद्धन्ना जी का दिल जीतो वो बहुत बड़ा राक्षस है ऐसे लोगों का दिल जीतना जरूरी है क्यूं अंगुली माल का मन बुद्धा ने भी बदला था ना जो भी सच्चाई से लड़ता है वही जीतता है क्रीड आउट सब में तुम्हार तुम्हारे साथ ही भाग लो और जीतो बस यहीं मेरी इच्छा है तुम जाओगे ना अपने साथियों को लेकर बोलो ना जाओगे ोुम छाही नाओगे इकर शहीं छिस्ता है अपने लेकर किका लाहीं जाओगे गडहीं किक लिऑन और किक प्रतिवोगत्ते लिए सारे लोग आगे शुरू करें। हम्हं। और जो भी इस प्रतियोगत्त में भाग लेगा और बात में जीतेगा उससे हमारे नायक मुदन्ना जी राजा के हातों से खास पुरुष्कार दिलवाएंगे। तो सभी प्रतियोगी लड़ने के लिए तैयार हो जाए और जीत हासिल कर पुरुषकार प्राप्त करें और अब राजा जी इस प्रतियोगिता का शुभारंब करेंगे वो कह रहे खेल शुरू करना है चल उठ जा बेटा उठ जाओ चल पहा दिखा अब तुझे इनका बूतरों को उड़ाना है नाई मान नाई उड़ाना होका बेटा उड़ाते अरे उड़ाना हो उड़ाते बेटा हाँ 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 हाहा! हाहा! एदो एदो एदो! हाहा! मजा आ रहा है मजा हाहा! सबी लोग सुनें इन चुनोतियों को पार करने के बाद जो भी खंबे में लगी हुई इस तलवार को निकालेगा वही असली भलशाली आद्मी माना जाएगा उसे पुरसकार के साथ सम्मान मिलेगा सुनात तुमने वर्मा जो इन सारी चुनोतियों को पार करेगा वह मुंदन्ना से मिल पाएगा हम भी सारी चुनोतियों को पार करके उसे अपनी परिशानी बताएंगे हाहा! मैं इसमों भाग लेता हूँ! है वर्मा एक चुनोति मैंने जीत ली अब अगली चुनोति जीतनी है तुम्हें मुझे हिफाज़त से घर पहुचाना है यहां की लोगों को देखकर ऐसा लगता है यहां कोई आम लोग नहीं है सारे दाकतवर लोग लग रहे हैं यहां की सारी चुनोतियों में मैं ही भाग लेकर मुद्धन्ना जी से न्याय मांगूंगा कर दो झाल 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 जब ले खिलेड़ा को जड़ाइब इसाल थाघब अ का जब एक्वार था जली ड़ाईब अ झाल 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 कुले थालदेने चाई आग 있어서 कर दो दोता हूं throughout कि आपस्ट कि आपस्ट कि ए ए ए ए गौने पर ए हुआ है झाल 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 बढ़िया सिताम भे झाल अजय प्यूजल कि घाज खुमन दोगना डिन कोड़ सिर्मीत इठाइए. कि अ हुजूर, मुद्बन्ना ने हमारे सब ही आदमियों को मार दिया आज से पहले राज महल का खजाना कभी कम नहीं हुआ था इस से चिंती ठोकर मुद्णना ने इसके बारे में गहराई से सोचा गाउं से लाए गए लगान और छीने वे अनाज को रास्ते में ही लूट लिया जाता था इसके लिए उसने एक चाल चली और सच का पता लगाया अगल बगल के गाउं में बहुत बलशाली वक्त है तो उसने एक लड़ाई की प्रतियोगिता करवा कर उसमें खतरनाक खेलों को शामिल किया और गाउं से आएवे यूगों को एक शक्तिशाली इंसान के साथ चुनौती करवा कर उन्हें मरवा दिया और उसी समय उस लड़ाई प्रतियोगिता के बीच भीजापुर के दिलावर खान के सैनी राजा की सेना और मुदन्ना को मारने में विफल हो गया उसके बाद नायक मुदन्ना ने फैसला किया कि वो दिलावर खान और उसके सामराज्य को समाप कर देगा भाया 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 वो वर्मा कहां पर रहता है उसका पता लग गया है एए कहां कहां रहता है वो पास के गाउं के अखाडे में रहता है वो भाईया आप मुझे मौका दीजिए मैं अभी सैनिकों के साथ जाकर उस वर्मा और उसके सभी दोस्तों का सिर काट दूंगी और आपके चर्णों में पेश करूंगी नहीं बेटी ये बहुत ही खत्रे वाला काम है अगर इस मामले में कोई अन हो नहीं हो गई तो मैं बरदास्त नहीं कर भाऊंगा बेटी मुझे एक मौका दो भाईया उस वर्मा और उसके दोस्तों की आज ही छुट्टी कर दूंगा उन सब का सर काट कर हाग के चर्णों में चढ़ा दूंगा बहुत अच्छी बात बोली तुमने उन कमीनों की आज की रात आखरी रात होनी चाहिए जा तुम ओ भाई वर्मा वो सीता हमारे साथ रहकर हमें ही धोका दे रही थी इसलिए कहते हैं प्यार मौत के समान है लेकिन सच में उसने गाउं में रहकर बहुत बड़ा नाटक किया है यकीन नहीं हो रहा मुझे तो ऐसा लगता है कि वो मुदन्ना की गुप्चर है इस खेल में भाग लेने के लिए कहकर उसने हमारे प्राणों को संकट में डाल दिया वो लड़की बहुत चालाख है बहुत चालाख है ऐसा लग रहा है कि अब हम में से कोई भी राज महल के प्रकोप से बच नहीं पाएगा प्रकोप से बहुत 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 चालाख है बहुत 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 चालाख है कि अ बहुत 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 कि फिर भी इंडhernya की य रहुत बहुत बहुत चालाख है कि फिरी Pat capabilities लो एगा यह तो इा जहाएँ? है यह यह तो जहाएँ? उस अज़ मैंने खित जहाएँ जहाएँ थाते है जहा लोगा है जहाएँ जहाएँ हो आया दो मजाआ या ऑा होो मजाया मजाया बहो हो मजाया आसली मजाआ आजाओ तो ही मुदन्ना कासली भाई ये चोटे, शाबाश अो हाहाहा कि मुझे लगा मेरा भाई वर्मा का सिर काट के लाया है लेकिन उस तें तो मेरे भाई का ही सर काट के मुझे भेज़ दिया ऐसा कभी सोचा नहीं था मुधन्ना से दुश्मनी करके बहुत बड़ी गलती बहुत बड़ी गलती करती है इन सब का जिम्मदार मैं ही हूँ इसलिए इसका जवाब मैं दूंगा मैं दूंगा इसका जवाब मैं खुद उसका जवाब दूंगा यह क्या वर्मा तुम इतनी बड़ी गलती करोगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था तुमने मुदन्ना के भाई का सर काट दिया क्या सोच कर मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई अगर मुझे पहले से पता होता कि सीता मुदन्ना के घर से है तो मैं कभी भी उसे यहां रहने के लिए नहीं कहता यह सब हमारे लिए ठीक नहीं मैंने तुम्हें सब पहले ही समझाया था ना लोगों को सिखाऊंगा सब की मदद करूं में डाल दी अब कौन बचाएगा तुम्हें देखो लड़ाई की शुरुवात में ऐसा होता है पहले अब हमें क्या करना है हमें वो सोचना है और उसके हिसाब से चलना है मुदन्ना के चाल को वर्मा ने अपने बल से विफल कर दिया है अब हम सबको एक जुठ होका रहना ह उसके सैनिक कभी भी यहां पर आकर वर्मा को बंदी बना सकते हैं हमें वर्मा को कहीं छुपा कर उसे बचाना है यह हमें करना पड़ेगा जो आक्या स्वामी जो आक्या स्वामी जी आओ आओ पाक क म्या जो एको nosso और आफ प्लुफा वपतो अो आ सकते हैं हुआ है जो साहत कर दो कहां है वो वर्मा दर के भाग गया क्या या तुम लोगों ने कहीं छुपा दिया है मेरी फीट पीछे चाल चलने वाला कमीना अब कहां गई तेरी हिम्मा चल सामने आ अगर तु सच में हिम्मत वाला मर्द है तो सामने आ बे सीदा कहां जा रहा था तुझे लगता तुप चाहिए रुख जाओ मुदन्नाम आप यहां वर्मा को सजा देने आये थे मारने के लिए नहीं इससे राज महल ले जाकर इससे राश्त्रो ही कहकर इससे बदनाम नहीं करना चाहते हैं हम बस सजा देना चाहते हैं सकत कहां तुझे बड़का रह रह रहुआँ रह भपान रहो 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 रहाँ की आँ अश ताया जो झासिता है कान खोल कर सुनो हमारे राज में आज तक जितनी भी चोरिया हुई है जितना भी धन और खजाना लूटा गया है उनके पीछे इसका हाथ है आप सब ध्यान से सुनें राज महल में आज तक जितनी भी चोरिया हुई है जितनी भी हत्याय हुई है उन सारी घटनाओं के पीछे इसका हाथ है इसने हम सभी को धोखा दिया है इसे माफ नहीं कर सकते चित्र दुर्ग की सारी प्रजा मैंने आप लोगों के सामने लाकेजी से खड़ा किया है ये वर्मा नाम का युवक हमारे राज महल के विरुद साजिश रचने की कोशिश कर रहा था इसने लगान देने वाले लोगों को अपने विरुद करके उन्हें बहकाया है हमारे बहुत सारे सैनिकों की हत्या की है इसने यहां तक कि मेरे छोटे भाई जो मुझे जान से ज़ादा प्यारा था उसे मार डाला ये सिर्फ राज्द्रो ही नहीं ये समस्त मानो जाती का दुश्मन है इसलिए इसे जान से मार देने की राजा सहब सजा सुनाए अज हम लोग इसे अपने शेर का भोजन बना देंगे वर्मा तुने हमसे दुश्मनी करके बहुत बड़ी भूल कर ली अब देख तेरी भूल ही तेरे जान के लिए खत्रा बन गई है मेरे मृत्यू का समय अभी तक आया नहीं है नायक और जादा समय नहीं है मेरी आखरी सांस तक और मेरा आखरी पल आने तक तेरे ही विरुथ इस राज्य के लोगों के लिए मैं लड़ता रहूंगा छीन कर खाने वाले कुट्टे चोटे राजा ओवना रंगधा राजा को मारने वाला तू नायक कहलाने के नायक नहीं है मेरे सामने उची आवाज में बात करने की हिम्मत कैसे हुई तेरी मैनज करके खाने वाला शरीर है मेरा तेरी तरह छीन कर ठूसने वाला बैमान नहीं हूँ मैं समझ गया कमिने ए मुदना इस राज-महिल की प्रजा के सामने मैं तुझे आगाध करता हूँ दूसरों के स्थान को हत्याने वाले कवरवासोर मासूम लोगों की हत्या करने वाले रावणासोर और दूसरों का हक छीनने वाले कंसासोर जब ये सब मारे जा चुके हैं तो तू क्या चीज है मैं ही मृत्य हूँ मुधन्ना शान थे तो मुध्तू अगर जा गया तो मृत्य हो तो इस चित्र दुर्ग राजमें कदम रखकर वर्षों से अखाडे में मेहनत करके हर मुसिबत का सामना करके तो जैसे घमंड में रहने वाले घमंडी का घमंड चोर चोर करने के लिए पैदा होकर आया हुआ मर्ग की तरह एक हिम्मत वाला शेर हूँ मैं एई लेके जाओ इस रास्तुरही को इस धरती पर मुझ जैसे हजारों लोग पैदा हुए हूँगे लेकिन आज के बाद इस चित्र दुर्ग में तेरी कोई चाल नहीं चलेगी सिंगहासन हासिल करने का सपना छोड़ दे और अच्छी जिंदेगी जीने की आशा कर इस राज महल के असली वारिस को ही ये सिंगहासन लोटा दे अगर लोटा देगा तो ही अच्छी से जी पाएगा नहीं तो लेकर जाओ इस राजदरोही को झाल! लिव भी टोई दोई रूंग लोज नट लोजल이다 लोजम प्लगब Prague जार भूए भाह लोज़ क्यऽकर वोज़ इंडर हो को करेंग को लिन कर दो कि एल कि एल डाद, प्यौन आए, एल एल कि एल ए ए ए! एल एल! ए ए… एल! पर आओगँ के ऐही हमाँ आओ़ अम आओग़ आओड़ू प्रॉट, प्रॉट, जो याओ, जो याओ, हाओ, हाओ शाब पाश तुम ही असली मर्द हो बेटा इस चित्र दूड राज की मिट्टी में तेरे जैसे असली हीरे ने जन्म लिया है यह देख कर इस उड़े के अंदर जवानों की जैसी ताकत आ गई है उस खतरनाक और खुंखार शेर से एक शूर वीर की तरह है अकेले ही लड़कर तुमने उसका काम तमाम कर दिया अरे वाह कितनी हिम्मत है क्या जोश है मान लिया मान लिया तुम सक्वेवीर हो हर रोज यहां पर एक शेर आता था लेकिन आज सवा शेर आया है तुम असली शेर हो इस राज्य के असली शेर वर्मा क्या है यह सब और तुम लोग यहां पर कैसे आ गए वह सब मैं बाद में बताता हूं पहले यहां से निकलते हैं चलिए हाँ चलो अब यहां अब भईया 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 पहल कोटरी से वर्मा भाग गया है भईया और उसके साथ राजी के मंत्रीजी और काल कोटरी में बंद राजा उन दोनों को वह भगा ले गया है भईया इतना ही नहीं हां हमारे शेर को भी उसने मार दिया चुक हो जा कमीने तो मेरे भाई कहलाने के लायब नहीं है उसे जान से मारना छोड़के अपनी जान बचाने के लिए भाग के चला आया तेरे जैसे कायर लोगों को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं कोई हक नहीं है अरे वेवर जी क्या हूं आप इंसान है कि नहीं कि आपको छोटा भाई है अपनों को पर नहीं चुड़ेंगे यह किस बात का अपना है अगर उसे लड़के आया होता तो इसे अपने सर पे बैठा था लेकिन ये तो डर के अपनी जान बचा के भाग आया आप इंसान नहीं है इंसान नहीं है देवर जी अपने आपको समझा लिए अप मैं चुछ नहीं बैठ सकता मैं उसे चाकर बहुत क्यार बार किसी की जान लेने के लिए जिद्धी पर बाद करने के लिए हमेशां तयार रहते हैं गलती तो वह कर रहा है ना उसे ही भुगतना चाहिए लेकिन तुम लोग सब सही होना पर क्यों भुगत रहे हो आपके छोटे भाई तो नहीं रहे मंजले भाई मौत से लड़ है और तुम इन मामलों में नहीं पड़ोगे मेरा कोई बेटा नहीं है मैं तुम सबको ही अपना बेटा मानते हैं तुम्हारा भाई आपने स्वार्थ के लिए किसी की भी जान लेने के लिए हमेशां तयार रहता है बस करो तुमने आज तक जो किया बस हो गया आप कुछ भी कहो मैं अब बीना लड़े चुप नहीं बैठ सकता मज़े माप किजिए कि अढ़े झाल ésापने अढ़े लोगे हा मैं बढ़े लोगे हाए लोगे हाए प्रहित है वे लोगे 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 हाए जिए अग्जान कर बाइब तो है इन्सान होकर ऑफिजान मर जैसा बरताओं मत करो और कितने मासूम लोगों की जान लोगे तुम क्यों इतना लालच पाल रखा है तुमने तुम्हारे कुल को आगे बढ़ाने वाला कोई है तुम्हारे इन पापों की वज़े से मेरे गर्व में कभी कोई बच्चा नहीं ठेर पाया सिर्फ बीजबोने से कुछ नहीं होता धरती के मिट्टी में भी छमता होनी चाहिए पतिवरता हाँ दुष्ट हर एक इंसान की पत्नी पतिवरता ही होती है रावन की पत्नी मंदोद्री दुर्योधन की पत्नी भानुमती हिरन्य कश्चप की पत्नी कयादू वो सभी पतिवरता ही थी और उनकी वज़े से उनका राज्य भी बढ़ा और उनका सपना भी पूरा हुआ तो अब तो मुझे ज्यान सिखाने आई हुई है तेरी तुम्हें ना मुझे पत्नी वरता बनके रहना है नाहीं मुझे रानी बनके रहना है इसलिए मैंने फैसला किया है आप मुझे जान से मार देंगे तो भी चलेगा पर मैं सच बोल करी रहूंगी आपके सारे गुनाहों को कबूल करूंगी मैं प्राण अपने प्राणों के रक्षा कीजिए आप आपके अंत का समय दूर नहीं है तेरे पती वरता का घुन अब सामने आ गया बोल कुलक्षनी मेरे खिलाफ आवाज उठाए जी तो तुझे अपने साथ रचे क्या फाइदा है हाँ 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 तुम लोग राजमहल के मुख्य द्वार से यह यहां कैसे हुआ हाँ हाँ अ Still बहुत बड़ा अनर्थ हो जाता मुद्धन्ना जी तो हमारे नायक है उस महान इंसान की धर्म पत्नी आत्म हत्या कर रही थी हमारे नायक जी का मान-समान सब भिट्टी में मिल जाता नहीं मेरी इस हालत का कारण भी वही है यह आप क्या कह रही है हमारे जैसे कितनों पर प्राण निछावर करने वाले भगवान है वो वो भगवान नहीं है, राख्षस है, राख्षस है, तुम लोग उसकी सच्चाई नहीं जानते, अगर सच जानते होते, तो तुम लोग उसे कभी जीवित नहीं रहने देते लेकिन मा, राज महल में जब सैनिकों के साथ अन्याय होता है, तो वो उनका साथ देते हैं और राजा का सामना करते हैं, सब के सामने राक्षोसों को मारने वाले पराक्रमी है वो उसमें भी उसका स्वार्थ ही था उसने जो भी किया अपने लिए और अपने फाइदे के लिए किया और कितने वर्षों तक रक्षकों जैसा गुलाम बन कर रहूंगा मैं आपकी बातें सो आना सच है नायक जी मड़ी करीके राजा आदिति की युग में आपने उनके लिए जो किया और युद्ध में उनका साथ देह कर आप ने उनके उपर उपकार किया शायद वो राजा उसे भूल गए है मड करी के राजा को युपकार नहीं भूलना चाहिए था उनके पुत्रों को छोड़ कर देखिये तो उनके छोटे भाई सर्जे नायक को राजे सौप देने के बदले वो सब भूल कर ओवन्ना नायक को राजा बना कर उसका राज्या भिशेक करवा दिया सर्जे राजा के बच्चे लिंगनना राजा और छोटे राजा को सिंहासन मिलेगा तो उनके साथ मैं भी राज कर सकता हूँ सच्वे नायक जी? नायक जी ओवन्ना राजा को सिंहासन देने के वक्त जो सैनिकों को देना चाहिए था वो सब भूल गए इन बातों की वज़े से सैनिकों के मन में राजा के प्रती द्वेश है इन सब बातों का अगर हम लोग अभी फायदा उठाएं तो देवया तुम कुछ सैनिकों को राजा के पास नयाय मांगने के लिए भेजवा दो वन्ना राजा के पास नयाय मांगने के लिए जो गए उनकी आखे निकलवा कर उन्हें बंदी बना लो और राजा के खिलाफ उन्हें भड़का दो राजा के बिरुद सारे सैनिकोंने इसका मतलब आखे निकालने वाला भी मैं ही हूँ सिर्फ इतना ही नहीं मुदन्ना की अगुआई में सैनिकों को न्याय मिलेगा विश्वास दिलाओ सैनिकों के पक्ष में मैं खड़ा रहूंगा और मेरा साथ सैनिक भी देंगे तब वो अवन्ना राजा को स्वार्गी की प्राप्ती होगी और मुझे राज महल प्राप्त होगा उस धोखे बाज ने इतने दिनों तक नाटक करके सिर्फ सैनिकों के साथ ही नहीं राज महल के लोगों के साथ भी छल किया है उसे इसकी सजा अवश्य मिलेगी उस नायक मुद्धन्ना जैसे नर्पिशाज को लोगों की बली चड़ाने वाले को ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए वो जहां पर दिमिले उसे तुरंत बंदी बना लो राज महल से धोखा करने वाले के साथ क्या करना चाहिए नहीं छोड़ना चाहिए मारना है मारना है नहीं चोड़ना चाहिए वो राज महल के बाहर नहीं जाना चाहिए उसे बंदी बना लो जाओ प्रभू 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 बहुत बड़ी मुसीबत आ रही है इसी ख्षण में यासे निकलना होगा चलिए मुझे मुसीबत आएगी इस मुदन्ना को कौन मुसीबत में ठालेगा हां रभू सारे सैनिक आपके विरुद्ध हो गये हैं आपकी सारी सचाई सैनिकों को पता लग गई वो घुस्से में आपको ही ढूनने के लिए निकले हैं आए चलिए मालिक सैनिकों से मैं बात करूंगा वो लोग मेरी बात मानेंगे आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं आ तो देखिए देखो सभी जगे देखो जाओ इसे भी बंदी बना लो दंड नायक जी मुदन्ना कहीं पर भी नहीं मिले वो नर्पिशास्ट मुदन्ना भागना नहीं चाहिए वो कहीं भेहों से पकड़ लो महल की पर जाके सामने हम उसे उसके कर्मों की सजा देंगे ले चलो इसे ले चलो बेटा बेटा तम्हें कुछ हुआ तो नहीं न मुझे कुछ नहीं हुआ है मां बहन जी आप कौन है बोलिए बहन जी लगता है मैंने आपको कहीं देखा है मैं करने कमा हूँ क्या कहा करने कमा मतलब है हमारे राज महल के छोटे राजा की धर्म पत्ती है आप यह मेरा बेटा वर्मा है यह सब क्या है मां महल में रानी का जीवन व्यतीत करने वाली आप आज इस गाओं में ऐसे हालत में रह रही हैं यह सब कैसे हुआ मां आपके इस परिस्थिती का कारण कौन है मां बताईए कौन है मुदन्ना नायक ने भारी सभा में सबकी आँखों के सामने राजा ओवन जी का सर काट दिया मुदन्ना से वहाँ पर रहने वाले राजा के खांदान के सारे लोग और सारे सभा प्रमुख बहुत घबरा गए थे सभी मुदन्ना के विरुद्ध आवाज उठाने लगे वैसे में उसके विरुद्ध कोई आवाज न उठाए इसलिए राज महल में रहने वाले प्रमुख लोगों को, राजा के भाईयों को, उनके रिष्टदारों को सैनिकों के द्वारा मुदन्ना ने मरवा दिया वो सब उनकी बुरी किस्मत थी मंत्री जी उसी समय मैंने अपने पती को भी खो दिया महराज को वहीं छोड़कर मैं अपने बेटे वर्मा को बचाने के लिए अपना भेश, अपनी भाशा सब बदल कर सारे गाउं घूंते हुए इस छोटे से गाउं में आ गए मैं और मेरा बेटा अपने अतीत को बुलाकर इस गाउं में आकर बस गे मंत्री जी आप राजा के खांदान से हैं यह जाने बिना ही हमने न जाने क्या क्या कह दिया आपसे वर्मा जी आप इतने बड़े खांदान से हैं पता नहीं था अनजाने में हमने आपका बहुत अपमान किया है हमें माफ कर दीजी आप सबने हमें जीने की उम्मीद दी बहुत बड़ा हैसान है आपका मैं मरते दम तक आप लोगों का साथ दूँगा वो सब तो ठीक है अब हमें आगे क्या करना है ये सोचना होगा महा भारत में कौर्वों की संख्या सौ के उपर थी श्री कृष्ण पांडवों के साथ थे इसलिए धर्म की अधर्म पर जीत हुई थी इसी तरह हम भी उन पर विजय प्राप्त करेंगे जो मेरे मन में था वो आपने कह दिया महाराज आपकी बात सुनकर मुझे बहुत प्रसमता हुई याद रहे दुश्मन कितना भी शक्तिशाली हो अगर हम सभी मिलकर एक साथ युद्ध करेंगे तो अवश्य ही जीत हमारी होगी चाहे मेरी जान चिली जाए लेकिन हम लड़ेंगे मंत्री जी सिर्फ आवेश में आने से कोई फाइदा नहीं होगा वर्मा हमें कुछ भी करके मुधन्ना के सैनिकों को अपने पक्ष में करना ही होगा पर सैनिक हमारे पक्ष में क्यों आएंगे वो क्या है महाराज मंत्री जी तुम कौन हो बेटी बर्मा उस दिन जो लड़की संदेश लेकर आई थी वो यही है मतलब हमारे बारे में संदेश तुम्हें ने पहुचाय था हमसे जो कहा गया था हमने वही किया अब वो मुसीबत में है खृप्या करके उन्हें बचा लीजिए दया कीजिए उन्हें आपकी जरूरत है प्रणाम मंत्री जी सीथा बेटी कहा है मुदन्ना की जालों में फसे वे लोगों में से एक मुनी महल की राजकुमारी सीता भी है चित्रदुर्ग महल में रानी बनाने का सपना दिखा कर सीता को अपना गुप्चर बनाया उस नायक मुदन्ना ने लेकिन मुदन्ना की पत्नी ने सब को मुदन्ना की सचाई बता कर उन्होंने वर्मा और उसके दोस्तों की हत्या होने से बचा लिया और इसके लिए उन्होंने खजाना ग्रे में अपनी दासी के हाथों संदेश पहुचाया उसके बाद विलाई चोट गाउं में जब मुद्धन्ना अपने सैनिकों के साथ गया तो कनक्कमा और वर्मा की मुद्धन्ना से जान बचाने वाली सीता ही थी मुद्धन्ना के साथ रहकर उसके चालों को नाकाम करने वाली सीता ही थी ऐसा क्यों बेटी? मुनी महल की राजकुमारी होकर भी आपको इसमें पढ़ने की क्या जरूरत थी बच्पन से ही मुझे वो महल बहुत पसंद था उस वक मैं ना समझ थी, कुछ नहीं जानती थी आप लोगों का साथ मिला तो समझ में आया कि सच क्या है इस से पहले कि वो मुदन्ना राजमहल से भाग जाये हमें उससे हर आल में पकड़ना होगा चलो सब लोग यहां आपको किसी से डरने की जरूरत नहीं है आराम से रहे यहां ढर? मुझे किस बात का ढर है? परन्तु दिल को आराम नहीं मिल रहा कुछ भी करके हां से निकलना है चित्र दुर्ग महल में दुश्मान या सैनिकों को होने दो चाहे कोई भी मेरे विरुद हो जाए सबसे पहले उनके साथ रहने वाले सैनिकों को अपना गुलाम बना रहा है मुझे शेर के जैसा हूँ मैं किसी को भी इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला या मुदन्ना सुनाय भाईयों मुदन्ना राजमहल से भाग गया ऐसी खबर है सल्च कह रहे हो भाई हर जगा यही बात चल रही है सारे गाम वाले डरे हुए है उन्हें लगता है पता नहीं उनके साथ अब क्या होगा कल सुबै वहाँ क्रीडा प्रतियों किता में हरपण के लोगों के साथ मिलकर खेल के मैदान में ही जगडा हो गया था कल क्रीडा उत्सव फिर से होने वाला है और कल वहाँ पर युद्ध भी होगा बाखी सब कुछ तो नागेश्वरी देवी को ही पता है महा मंत्र जी सेना ध्यक्ष जी इस बार क्रीडा उत्सव उसी तरीके से होना चाहिए जैसे कि वो होता आया है उत्सव को पूरा करने में चाहे कितनी भी मुसीबितें आए पर ये उत्सव रुकना नहीं चाहिए आप निर्भय होकर तयारी शुरू कीजिए महा मंत्री जी राज महल के चारों दिशाओं में हमारे वीर सैनिक पहरा दे रहे है और इसलिए अपराधी मुदन्ना का इस महल में प्रवेश करना मुश्किल है अगर वो हमारे लोगों से बचकर किले के अंदर प्रवेश कर गया तो हमारी स्तती बहुत भी खराब हो जाएगी महा मंत्री जी चिंता मत कीजिए इस बार हमारे उत्सव में वर्मा हम लोगों के साथ रहेगा महा मंत्री जी बोलिये महाराज यदि हम लोग आज इस उत्सव के बारे में सोच पा रहें तो उसका कारण सिर्फ ये वर्मा ही है आज मैं आप सब के सामने एक फैसला सुनाता हूँ सुनाईए महाराज आज से वर्मा हमारे राज महल का प्रधान नायक होगा प्रधान नायक वर्मा की जए महाराज का फैसला हम सब के लिए मानने नायक जी हम लोग आपकी आग्या का इंतिजार कर रहे हैं हमें सबसे बहतर तरीके से मुद्धन्ना के हर शातिर चाल से बचाने वाली यह सीता है अगर आपको परिशानी ना हो तो हमारे सभी कारिय में आप ही आगे रहो महराज, मुद्धन्ना के बारे में हम जो सोचते थे वो उससे ज्यादा चालाख है उसकी चालों का पता लगाना किसी के बस की बात नहीं है लेकिन वो जो करता है वो सही लगता है मगर सच्चाई तो हम जानते हैं कि वास्तव में मुद्धन्ना कैसा है तगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदगदग झाल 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 झालन rugby ठंटजजजजजचना प्रहँ वगटशजजजजजजजजजच नतर गोיםímुईजजजजजजजजभगटफटorativo पिस अवगगगटछकansचना bastard क्यों मुझे सामने देखके सब लोग डर गए क्या मेरे खिलाफ चाल चल रहते तुम लोग कोई भी हो इस मुधन्ना का कुछ नहीं विगार सकता ए वर्मा तुम मेरे खिलाफ लड़के जीतना चाहता है खुद को तुम बहुत बड़ा बहादूर समस्ता है मैं इसे नहीं मानता कि अच्छ सकता है कि अच्छ सकता है पराद और शर्वाने किया हुए हुए सोय कर दोत्य नारी समय कर दोड़ी कर दोड़ार है। ग॥ार जोजरो में यंदे को शेख 25 साimmt सब्सुब्सिल कि में भॉ involvement कि अ अ हुआ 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 है हुआ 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 है मार दो से हुआ हुआ है हुआ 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 बजाया बहुआ है हुआ हुआ पस्ता कि आया हुआ है कि और हूं सिगां निएकन जता हूं कि उड कि और हुं से और निएकन forg dal army कि और लुटा ribbon नही बीभे जए नही नही गज औा ऊज़ आजा औा उण हा ये आज हाँ worship मुद्धन्ना की मौत के बाद उसके किये गए खलत कामों का अंत हो गया और वर्मा के राजिविशेक के बाद नए सूरी का उदे हुआ और वो महल दुष्टों से बच गया मुर्ग रावेंद्र शांती वीर स्वामी जी की कृपा से अब सुल्तान की सेनाओं से रंख शेत्र में मुकाबला के लिए तैयार है वर्मा उसके बाद खूनी तल्वार महराज ने वर्मा को सौप दी आगी की कहानी देखिए बिच्चु गती भाग दो में हुजूर! हुजूर! मुद्धना मर गया हुजूर! अब बें राए! झाल झाल